जय किसान दोस्तों, आपका चैनल में स्वागत है। दोस्तों, खेती में आजकल नई नई तकनीकें आ रही हैं। अब सब्जी उगाने की एक नई तकनीक, इसमें ज़मीन की भी ज़रूरत नहीं है, केवल दीवारों के साथ ही सब्जियों की खेती की जा सकती है, बल्कि दीवारों को सब्जियों से सजाया भी जा सकता है। और इसके लिए ना तो मिट्टी की और ना ही कीटनाशकों के छिड़काव की ज़रूरत होती है, यानी कि जैविक खेती टाइप में इसकी खेती होती है और ज़मीन भी ज़रूरत नहीं होती है, दीवारों पर ही खेती इसकी की जा सकती है। तो दोस्तों आइए हम इसी के बारे में बात करते हैं, लेकिन इससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो अवश्य कर दें। साथ ही साथ दोस्तों बेल आइकन की घंटी को जरूर दबाएं और दोस्तों लाइक व शेयर भी करें। दोस्तों खेती की कम होती ज़मीन और रसायनों के अंधाधुंध प्रयोग से स्वास्थ्य पर बुरे प्रभाव के कारण जागरूक लोगों में अपने उपयोग के लिए सब्जी घर पर उगाने में दिलचस्पी बढ़ रही है। कई लोग उत्साहित होने के बावजूद भी सब्जी उत्पादन के लिए समुचित जगह के उपलब्ध न होने के कारण शौक पूरा नहीं कर पाते हैं। आप छोटे से स्थान का उपयोग करके घरेलू उपयोग के लिए इस तकनीक से sabji ki kheti करना संभव हो गया है। केंद्रीय उपोषण बागवानी संस्थान लखनऊ के अनुसार जो है लौकी, खीरा, कद्दू, सेम जैसी लता वाली सब्जियां उगाना कम जमीन में संभव है, लेकिन हरी सब्जियों के लिए अधिक जगह की जरूरत होती है। सी I S H ने जो है विशेष तौर पर ऐसी डिजाइन विकसित की है जिन मॉडलों में सीमित स्थान में बिना मिट्टी के सब्जी उगाना सरल हो गया है। यहाँ के वैज्ञानिकों का कहना है कि अधिकांश घरों में दीवारों के साथ साथ एक फुट की पट्टी पर इस कार्य को किया जा सकता है। सी I H S ने कुछ मॉडल विकसित किए हैं और उनका उपयोग करके विभिन्न प्रकार की सब्जियों को उगाना संभव है, वो भी बिना मिट्टी के। प्याज, मेथी, पालक, धनिया, सलाद, चुकंदर, पत्ता गोभी और अन्य सब्जियां जो 10 प्रकार से सफलतापूर्वक उगाई जा सकती हैं। मिट्टी के अधिक वजन के कारण छत पर पौधे उगने के लिए हल्के वजन वाले मिश्रण का उपयोग किया जाता है और कई विकल्पों पर शोध भी किया गया है। फसलों के चुनाव पर भी अध्ययन किया गया है। इस प्रकार की खेती के मॉडल में रोग और कीट के प्रबंधन के लिए कीटनाशकों के प्रयोग की आवश्यकता लगभग ना के बराबर होती है। संस्थान ने कई मॉडल विकसित किए हैं जिन्हें उपलब्ध स्थान के अनुसार समायोजित किया जा सकता है। इन पौधों को उगाने के लिए कई रेडीमेड प्लास्टिक के कंटेनर भी उपलब्ध हैं। सब्जियों को उगाने के लिए सर्दियों का मौसम सबसे उपयुक्त है, लेकिन स्थान के अनुसार कई फसलों को अधिकांश मौसम में उगाया जा सकता है। बरसात में सब्जियों को खुले में नहीं उगाया जा सकता है, वह अधिक पानी के कारण सड़ जाती हैं, लेकिन इस पद्धति से मूसलाधार बारिश पौधों को आसानी से बचाया जा सकता है। जब बाजार में सब्जियां अधिक कीमत पर मिलती हैं तो खुद की उगाई गई सब्जियां उत्पादकों को विशेष संतुष्टि देती हैं। इस तरह की पद्धति से आप जो है चिकोरी, पार्सले और बंचिंग प्याज जैसी विदेशी सब्जियों की भी अच्छी पैदावार कर सकते हैं। लेट्यूस, चिकोरी, पालक, स्विस चार्ड छोटी सी जगह पर शानदार पत्ते विकसित करते हैं। इन नवीन तरीकों को अपनाकर एक छोटे परिवार के लिए काफ़ी सब्जियां उगाई जा सकती हैं। तो दोस्तों, ये तो रही सब्जी उगाई की नई तकनीक, यानी कि दीवारों के साथ सब्जियों की खेती कैसे करें। लेकिन दोस्तों, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अवश्य कर दें। साथ ही साथ दोस्तों, लाइक और शेयर भी करें। जय किसान दोस्तों।